Vivo के नए smartphone Vivo V nineteen को लेकर तमाम तरह की लीक रिपोर्ट सामने आ रही हैं। Vivo V nineteen को हाल ही में Indonesia में लॉन्च किया गया है, लेकिन Vivo V nineteen को मलेशिया में कई सारे बदलाव के साथ पेश किया जाएगा और मलेशिया वाला वेरिएंट ही भारत में भी लॉन्च होगा। Vivo के मलेशिया के ट्विटर हैंडल से एक promo video भी शेयर किया गया है। लीक रिपोर्ट के मुताबिक Vivo V nineteen को भारत में iVue display के साथ पेश किया जाएगा। इसके अलावा Vivo V उन्नीस में dual punch hole selfie camera होगा। इसके अलावा कहा जा रहा है कि Vivo V nineteen को दो कलर वेरिएंट में लॉन्च किया जाएगा, जिनमें पिंक और ब्लू कलर वेरिएंट शामिल हैं। इसके अलावा Vivo के इस फोन में Qualcomm का Snapdragon सात सौ तीस जी प्रोसेसर मिलेगा और फोन को आठ जी बी रैम और एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज में लॉन्च किया जाएगा। फोन में छह दशमलव चार चार इंच की full H D super AMOLED display मिल सकती है। कैमरे की बात करें तो फोन में रियर पैनल पर क्वाड कैमरा सेटअप मिलेगा, जिनमें से मेन कैमरा अड़तालीस मेगापिक्सल का, दूसरा आठ मेगापिक्सल का, तीसरा दो मेगापिक्सल का और चौथा भी दो मेगापिक्सल का मिलेगा। फोन में की बैटरी मिलेगी जो डुअल इंजन फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करेगी।